लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें यूपी के सहारनपुर में मिला पचास लाक साल पुराना जीवास्ट में वैग्यानिकों ने बताया स्टे गोंडा हाथी का जबड़ा उत्तर प्रदेश के सहारनपुर मंडल में वन जीवों की गड़ना के दोरान अधिकारियों को एक ऐसा जीवाश्ट में मिला है जो पचास लाक साल पुराना है तस्वीर में दिख रहा है ये वही आउसेश है जो बादसाही बाग रौ के डाठा के किनारे मिला है वाडिया इस्टिट आप हिमालेयन जियोलोजी के वैज्ञानिकों ने जाच और अध्यन के बाद इसे स्टेगोंडा का जबड़ा बताया है जो हातियों के पुर्वश थे इनके दात बारा से अठारा पुट लंबे होते थे तब हिपोपोटैमस जिराप और घोड़े उनके समकक्ष हुआ करते थे बता दैं कि मंडल आयुकत संजय कुमार के विशेश मदद से सहारनपूर मंडल में छै माह से वन ने जूओं की गड़ना की जा रही है मुख्य वन्सवन रक्षत वीके जैन ने इसकी जानकारी देते हुए जेवाश्म के बारे में और क्या कुछ कहा आईयस सुनाते हैं यह जो फॉसिल्स है यह लगवग पचास लाख बर्स पुराना है और यह हाती का जबड़ा जाथ जो जिसको बहुते हैं मोलर टीथ वह है और यह बिसकली मिडिल से वालिक में एक डिपोजीशन रहा होगा और बर्शाद के कारार या रोक्स के पाड़ी के तूटने से अलग होने से यह एक्सपोज हुआ है इसको यह बासाई बाग में हमको मिला था एक रहो में तो इसको हम लोगों नहीं जब यह सर्वेचर कर रहे थे यहां पर हमें अभी एक डव्ड़ु एक सर्वेचर कर आया है जिसमें पूरा लेपड का टैप के माध्यम से उसकी काउंटिंग करी हुई है इसको यह बाडिया इसकी से आप जियोलोजी जैरत उन से वहां के साइंटिस्टे मिले और उन से पूरा इंट्रेक्शन किया फिर उनके मुजियम को भी विजिट किया तो यह इस्टेगर डॉन इस्पीसिज है आनि हाथी की जो शुरुआत की स्पीसिज है जैसे के रैप्त इस इस डाइनसार जो रेसिक विजिएट के डाइनसार है उसके बाद यह आती आयते हांती की सासाथ घोड़ा है इस पोपोटेमस है यह पचास लाग से अधिक पुराना इसकी उम्र पताई गई है और उनके द्वारा इसका एसेस्मेंट किया गई है ब्यूरो रुपोर्ट टीवी और इंडिया